Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में जानेंगे, जो भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है। So let us start. Sindhu ghati की सभ्यता विश्व की सबसे प्राचीन चार सभ्यताओं में से एक है। ये चार सभ्यताएं हैं: नील नदी की सभ्यता, जिसे मिस्र की सभ्यता भी कहते हैं, दूसरी मेसोपोटामिया की सभ्यता, तीसरी चीन की सभ्यता और चौथी भारत की सभ्यता, जिसे सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। ये चारों सभ्यताएं बहुत प्राचीन सभ्यताएं हैं। अब जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के खोज के विषय में जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। ब्रिटिश काल के व्यक्ति चार्ल्स मैसन को पाकिस्तान क्षेत्र में हड़प्पा सभ्यता की कुछ जानकारी मिली थी। ये घटना 1826 में हुई थी और जेम्स बर्टन और विलियम्स बर्टन को 1856 में पाकिस्तान में इस सभ्यता से जुड़ी कुछ साक्ष्य मिले थे। और यदि पहली बार किसी ने इस सभ्यता की खोज करने का प्रयास किया वो अलेक्जेंडर कनिंघम थे। इन्होंने 1853 से 1856 तक ये कार्य किया। और आखिरी में जॉन मार्सन ने 1921 में भारत के पुरातात्विक विभाग के प्रमुख थे। इन्हीं के नेतृत्व में इस क्षेत्र में खुदाई का कार्य प्रारंभ हुआ और खुदाई करने वाले दो भारतीय दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी थे। दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की और राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदारो की खोज की। इन्हीं को सर्वाधिक प्रारंभिक खोजकर्ता का श्रेय दिया जाता है। अब जानते हैं इस सभ्यता के समय के बारे में। जॉन मार्सन के अनुसार इस सभ्यता का प्रारंभ 3250 बीसी से 2750 बीसी तक माना जाता है, लेकिन कार्बन 14 पद्धति के अनुसार 2300 बीसी से लेके 1750 बीसी तक माना जाता है। लेकिन इस सभ्यता के काल की तिथि में सभी इतिहासकारों में मतभेद दिखाई देता है। अब इस सभ्यता के नाम से जुड़ी कुछ मुख्य बातें जानते हैं। इस सभ्यता के विशेष रूप से तीन नाम हैं। पहला, सिंधु घाटी की सभ्यता। प्रारंभ में जो स्थल खोजे गए थे वे सब सिंधु नदी के किनारे या उसकी सहायक नदी के किनारे प्राप्त हुए थे, जिसके कारण इस सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता पड़ा। दूसरा, सिंधु सरस्वती सभ्यता। इस सभ्यता के कुछ साक्ष्य बाद में सरस्वती नदी के किनारे भी मिले, जिससे सिंधु सरस्वती सभ्यता नाम पड़ा। और तीसरा, हड़प्पा सभ्यता।
इतिहास के नियम के अनुसार ये परंपरा रही है कि यदि किसी सभ्यता के नामकरण में कोई समस्या होती है तो उस सभ्यता का नाम उस स्थल पर किया जाएगा जिस स्थल की खुदाई सबसे पहले होती है। इस अनुसार इस सभ्यता में सबसे पहले खोजा गया स्थल हड़प्पा था, जिससे हड़प्पा सभ्यता इसका नाम पड़ा। इस सभ्यता के उद्भव को लेकर इतिहासकारों के अलग अलग मत हैं। विदेशी इतिहासकारों के मतों के अनुसार इस सभ्यता का निर्माण सुमेरियन सभ्यता के लोगों ने किया और वही लोग आकर इस सभ्यता का विकास किए। लेकिन स्थानीय मतों अथवा भारतीय इतिहासकारों के अनुसार इस सभ्यता का विकास भारतीय द्रविड़ जाति के लोगों ने किया। अब जानते हैं इस सभ्यता से जुड़ी कुछ विशेष बातें। पहला, भारत में पहली नगरीय सभ्यता का जन्म सिंधु घाटी सभ्यता से ही होता है और इस सभ्यता में कांस्य धातु का काफ़ी प्रयोग किया गया है, इसलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। और ऐसी सभ्यता जिसकी लिखित जानकारी मिलती हो लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सकता, उसे आदि ऐतिहासिक सभ्यता कहा जाता है, जिसमें सिंधु घाटी की सभ्यता आती है। इस सभ्यता में चित्रलिपि मिली है जिसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। इस सभ्यता की मुख्य बात ये रही है कि इस सभ्यता के लोग शांतिप्रिय और सुव्यवस्थित व्यवस्था को संचालित करते थे और इस काल में व्यापार को प्रधानता दी गई थी। इस सभ्यता में व्यापार देश के अंदर व देश के बाहर दोनों जगह किया जाता था। इस सभ्यता के खुदाई स्थलों के साक्ष्य से ये पता चलता है कि जितने भी शहर थे वो दो भागों में बटे हुए थे। पहला भाग उच्च नगर और दूसरा भाग निम्न नगर होता था। उच्च नगर में बड़े बड़े घर, बड़े बड़े रास्ते और धनी व्यक्ति रहते थे और निम्न वर्ग में गरीब व्यक्ति और छोटे छोटे भवन रहते थे। इस सभ्यता के लोगों को लिपि का ज्ञान, मूर्ति कला, माप विधि, बर्तन निर्माण और धातु का ज्ञान हो गया था। अब जानते हैं इस सभ्यता के विस्तार के बारे में। इस सभ्यता का विस्तार काफ़ी बड़ा था। ये काफ़ी दूर तक फैली हुई सभ्यता थी। ये सभ्यता भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में 13 लाख वर्ग किलोमीटर तक फैली हुई थी और अभी तक इस सभ्यता के नए नए साक्ष्य मिल रहे हैं, जिससे इसका विस्तार और हो रहा है। इस सभ्यता के प्राप्त स्थल 3 देशों में मिले हैं, भारत में, अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में। वर्तमान में इस सभ्यता के 1500 के लगभग स्थल खोजे जा चुके हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा भारत के गुजरात राज्य में मिले हैं।
इस सभ्यता का विस्तार त्रिभुजाकार है। इस सभ्यता का उत्तरतम बिंदु जम्मू कश्मीर का मांदा है, जहाँ पे इसके साक्ष्य मिले हैं, जो चिनाब नदी के किनारे हैं। और पूर्वी बिंदु उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर है, जो हिंडन नदी के किनारे है। दक्षिणतम बिंदु महाराष्ट्र में दाइमाबाद में है, जो गोदावरी नदी के किनारे है। और पश्चिमतम बिंदु जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में सुतकांगेडोर में स्थित है, जो दास्क नदी के किनारे है। तो ये थी सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। हम इससे जुड़ी और भी जानकारियाँ अगले वीडियो में लाएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.